दोस्तों, आज इस वीडियो में आपको दिखाऊँगा कि कैसे आप अपने फ़ोन की स्क्रीन को कंप्यूटर या लैपटॉप में मिरर कर सकते हैं और मूवीज़ और गेम्स को बड़ी स्क्रीन पर एंजॉय कर सकते हैं।
अपने स्मार्टफोन की स्क्रीन को कंप्यूटर मिरर करने के लिए आप iMobie के इस AnyMiro सॉफ्टवेयर का यूज़ कर सकते हैं। ये बिल्कुल फ्री में काम करता है। इसका यूज़ करके आप बिल्कुल स्मूथ, स्टेबल और लैग फ्री स्क्रीन को मिरर कर सकते हैं। इस फ्री डाउनलोड बटन पर क्लिक करके आप इसे अपने कंप्यूटर या लैपटॉप में डाउनलोड कर सकते हैं। सॉफ्टवेयर डाउनलोड होने के बाद आपको इसे अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल करना है। फिर जैसे ही आप इस सॉफ्टवेयर को ओपन करेंगे तो आपको कुछ इस तरह का यूजर इंटरफेस शो होगा। मैंने इस सॉफ्टवेयर को मेरी मैकबुक में इंस्टॉल किया है। अगर आप इसे विंडोज, लैपटॉप या पीसी में भी इंस्टॉल करेंगे तो आपको सेम ऐसे यूजर इंटरफेस देखने को मिलेगा। सबसे पहले मैं आपको आईफोन की स्क्रीन को मैकबुक में मिरर करके दिखाता हूँ। इसके लिए मैं फर्स्ट ऑप्शन iOS और iPadOS select कर रहा हूँ। इस ऑप्शन पर क्लिक करते ही आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, या तो आप यूएसबी के थ्रू स्क्रीन को मिरर कर सकते हैं या फिर आप डायरेक्ट वाईफाई का यूज करके भी अपने फोन की स्क्रीन को कंप्यूटर में मिरर कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको यूएसबी के थ्रू मेरे आईफोन की screen mirror करके दिखाता हूँ। इसके लिए आपको आईफोन को केबल के थ्रू लैपटॉप से कनेक्ट करना है। अगर आप पहली बार आईफोन को लैपटॉप या कंप्यूटर के साथ कनेक्ट करेंगे तो आपको यहाँ डिवाइस ट्रस्ट करने का ऑप्शन भी आएगा, तो आपको ट्रस्ट कर देना है। मैंने पहले मेरे लैपटॉप से आईफोन को कनेक्ट कर रखा है तो इसमें ट्रस्ट करने का ऑप्शन नहीं आया है। इसके बाद सॉफ्टवेयर में लोडिंग होगी और आप फोन की स्क्रीन को डायरेक्ट अपने लैपटॉप में देख पाएंगे। अब आप फोन में गेम्स चला सकते हैं और उन गेम्स को बड़ी स्क्रीन पर एंजॉय कर सकते हैं। ये सॉफ्टवेयर वीडियो और ऑडियो दोनों को मिरर करता है, तो आवाज़ भी आपको डायरेक्ट लैपटॉप के स्पीकर्स के थ्रू सुनाई देती है। इसी तरीके से आप फ़ोन में कोई भी वीडियो चलाकर उसे बड़ी स्क्रीन पर देख सकते हैं। यहाँ ऊपर से आप इसका रेजोल्यूशन भी चेंज कर सकते हैं। इस सॉफ्टवेयर के थ्रू आप 4K resolution तक की स्क्रीन को मिरर कर सकते हैं। अगर आप फोन को बिना केबल के मिरर करना चाहते हैं तो आप इस सॉफ्टवेयर के वाईफाई फीचर का यूज कर सकते हैं। इसके लिए आपको इस लैपटॉप और फोन दोनों को सेम वाईफाई नेटवर्क से कनेक्ट करना है। इसके बाद आपको आईफोन के कंट्रोल सेंटर में इस screen mirroring कंट्रोल पर टैप करना है। फिर यहाँ आपको screen mirroring में AnyMiro नाम से सॉफ्टवेयर शो हो जाएगा, जिस पर आपको टैप कर देना है। इसके बाद लोडिंग होनी स्टार्ट हो जाएगी और प्रोसेस कंप्लीट होते ही आपके फोन की स्क्रीन वायरलेसली लैपटॉप में शो हो जाएगी। इस सॉफ्टवेयर की खास बात है कि इसके साथ आपको इकोसिस्टम का बैरियर नहीं आता है। आप अपने लैपटॉप में आईफोन या एंड्रॉइड किसी भी स्क्रीन को मिरर कर सकते हैं। अब जैसे मेरे पास ये मैकबुक है तो इसमें एंड्रॉइड फोन की स्क्रीन को भी मैं मिरर कर सकता हूँ। इसके लिए मुझे इस एंड्रॉइड ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब मैं एंड्रॉइड स्मार्टफोन को भी दोनों यूएसबी या फिर वाईफाई के थ्रू मिरर कर सकता हूँ। वाईफाई के थ्रू अगर आप एंड्रॉइड स्मार्टफोन को मिरर करना चाहते हैं तो आपको नीचे दिए गए ऑप्शन से क्यूआर कोड को ओपन करना है और इसे अपने एंड्रॉइड स्मार्टफोन की कैमरा ऐप में स्कैन करना है, जिसके अंदर आपको AnyMiro ऐप की लिंक मिलेगी, जिससे आपको अपने एंड्रॉइड फोन में डाउनलोड कर लेना है। ऐप डाउनलोड होने के बाद आपको इसे ओपन करना है और वाईफाई ऑप्शन पर टैप कर देना है। इसके बाद ऐप में सर्चिंग स्टार्ट हो जाएगी और आपका लैपटॉप शो होते ही आपको कनेक्ट बटन पर क्लिक कर देना है। अब लोडिंग कंप्लीट होते ही आप एंड्रॉइड फोन की स्क्रीन को भी मैकबुक में मिरर कर पाएंगे और जो आप फोन में चलाएंगे वो आप लैपटॉप की बड़ी स्क्रीन में देख पाएंगे। तो दोस्तों, इस तरीके से आप अपने आईफोन और एंड्रॉइड स्मार्टफोन की स्क्रीन को अपने लैपटॉप में मिरर कर सकते हैं। इस सॉफ्टवेयर को आप iMobie की वेबसाइट पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। और इसकी खास बात है कि ये सॉफ्टवेयर फ्री में भी काम करता है। बस फ्री वर्जन में आप हर दिन सिर्फ 40 मिनट ही फोन की screen mirror कर सकते हैं। पेड वर्जन में आप अनलिमिटेड मिररिंग कर सकते हैं। अगर आपको इसके पेड वर्जन की जरूरत है तो वीडियो डिस्क्रिप्शन में मैंने डिस्काउंट कूपन भी दे रखा है।
तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे मैं जब भी ऐसे वीडियो अपलोड करूँ तो आपको पता लग जाए। फिर मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।